36 गर से इस वक्त बड़ी खबर सामने आ रही है जहान लगातार हो रही बारिष ने जैसे ही ब्रेक लिया अब अधिकतम वन्यूंतम तापमान में बढ़ोतरी होने लगी है वहीं इसकी वज़े से उमज भी बढ़ गई है तो बीते सनीवार को रहाइपूर का अधिकतम तापमान समान्य से 4 डिग्री सेस्यस अधिक रहा और वहीं 34.2 डिग्री सेस्यस दर्ज़ किया बतादे कि प्रदेश में सरवाधिक तापमान कुरूद में जो की 35 डिग्री सेस्य किया मौशवए भाग का कहना है कि आज यानी रवीवार को प्रदेश की बीन शेत्रों में हल्की सी मध्यमवर्शा भी हो सकती है और कुछ शेत्रों में अकासी बिजली गीनैं की भी शंभावना है वहीं आनेवाला कल यानी शोमार से मोहसम कमीजाज फिर से बदल सकता है औ इनके अलावा पिछले कुछ दिनों से प्रदेश में बारिश थम गई है जिसने तापमान बढ़ गए है और उमस के करण लोग परिसान हो रहे हैं और ऐसे इस्थीती आ गई है कि दिन में लोग एसी कुलर के बीना नहीं रहे पा रहे हैं इनके अलावा मोसल विभाग की अनिसीता का प्रभाव फसलों पर भी परणे लगए हैं वहीं क्रिसी वैग्यान को कहना है कि अभी धान की फसल को पाने की आवश सकता हैं इधर मोसल वैग्यानिकों ने मांसुन ब्रेक जैसे आसंकाओं से मना किया हैं इन्होंने कहा कि शीग ही एक बड़ा सिष्टम बनने जा रहे हैं जिसके प्रभाव से 36 गड़ में एक बार फिर से अच्छी वर्सा होने की शंफावना है तो वहीं मौसम वैग्यानी एच पी चंद्रा ने बताया है कि मांसंद्रोनी का मध्य समुद्रतर से फिरोशपूर रोहतक मेरट गुरगपू और उत्तरपूरो बंगाल की खाड़ी तक इसी था जिससे एक उपरी हवा का चक्री चक्रवाती घिरा जेर किलुमेटर उचाई तक विस्ताय था इसके प्रभाव से आज कुछ छेत्रों में हलकी सी मध्यावर्सा भी हो सकती है फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही तो ऐस और नए अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बिल आइकन को आंचरूर कीजिएगा